राधे राधे, कैसे हैं आप सब? और अगेन मैं एक नई वीडियो के साथ आ गई हूँ, review वीडियो के साथ। और ये review वीडियो होने वाला एक serum का review वीडियो। ये है प्लम, प्लम का serum है। इसमें विटामिन सी 15% है और ग्लो बूस्ट serum है। और ये क्लेम करते हैं कि ये डार्क स्पॉट्स आपके काफ़ी हद तक कम कर देंगे, पिगमेंटेशन काफ़ी हद तक कम कर देंगे और विटामिन सी फेस ग्लो के लिए काफ़ी अच्छा रहता है। तो ये है प्लम का, आप देख लीजिए बॉटल पैकेजिंग काफ़ी अच्छी है। डार्क बॉटल में, डार्क बॉटल में हमेशा विटामिन सी सेफ रहता है और डार्क प्लेस पे ही रखना चाहिए। और मैं इसको ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव डेज से यूज़ कर रही हूँ और मैं दिखा देती हूँ, बिल्कुल चिपचिपा नहीं है ये, बिल्कुल चिपचिपा नहीं है। डायरेक्ट फेस पे लगाना होता है बट मैं फिंगर पे ले लेती हूँ कुछ ड्रॉप्स। काफ़ी अच्छा है लगाने में, आपको लगाने के बाद चिपचिपा नहीं लगेगा। और आप इसको आईज़ के पास यहाँ नहीं लगाना, आईज़ एरिया पे अवॉइड करना इसको यहाँ लगाने में। विटामिन सी है, आपको कोई प्रॉब्लम ना हो जाए इससे। और लगाने से पहले एक पैच टेस्ट ज़रूर कर लीजिएगा। मैं इसको twenty, almost twenty, twenty five days से लगा रही हूँ, तो मुझे काफ़ी अच्छा लगा है, बिल्कुल भी चिपचिपा नहीं है। इसके बाद मैं सनस्क्रीन यूज़ करती हूँ। फाइव फिफ्टी रुपीज़ का मुझे ये पड़ा है, मैंने अमेज़ोन से लिया है, आप किसी भी साइट से ले सकते हैं, सभी साइट्स पे अवेलेबल है। अब इसके इंग्रेडिएंट्स की बात करते हैं तो सारे मेंशन है पीछे, बट ज़्यादा इसके बारे में बात नहीं करेंगे डीप में। जो मैंने नेट पे पढ़ा है, जैपनीज़ मैंडारिन, ये काफ़ी अच्छा होता है स्किन के लिए। और Kakadu plum, Kakadu plum richest plant है विटामिन सी का सोर्स जो है, और ये स्किन ग्लो बूस्ट करने के लिए काफ़ी अच्छा है। विटामिन सी का कोई भी प्रोडक्ट आप यूज़ करेंगे तो ये फेस पे ग्लो लाती ही है। मैं यूज़ करती हूँ डॉट एंड की का एक vitamin C cream, sorry vitamin C cream, और दूसरा यूज़ करती हूँ प्लम का serum. और एक मैं अभी मैंने ऑर्डर किया है, एक बॉटल मेरा फिनिश हो गया है, वो है सनस्क्रीन। उसका review मैं बहुत जल्दी देने वाली हूँ, वो भी काफ़ी अच्छा है। और कोई भी अगर आप serum लगाते हैं, क्रीम लगाते हैं, आपके फेस पे पिगमेंटेशन है, दाग धब्बे, तो आप सनस्क्रीन दिन में अप्लाई ज़रूर कीजिएगा, काफ़ी अच्छा रहता है। अदरवाइज स्किन और डैमेज हो जाएगी और ज़्यादा पिगमेंटेशन बढ़ जाएगी। मेरे फेस पे पहले थोड़ी सी थी, नहीं लगाई तो उसके बाद काफ़ी ज़्यादा होगी, लेकिन अभी पिछले छः महीने से मैं रेगुलर सनस्क्रीन लगा रही हूँ। और आपको अगर ये serum अच्छा लगे तो आप ले सकते हैं, कोई भी साइट से ले सकते हैं, अमेज़ोन, फ्लिपकार्ट या नायका, जहाँ से भी आपको अच्छा लगे आप ले सकते हैं। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।